Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग video लेकर आई हूँ जिसमें मैं रेडी कर रही हूँ वॉल क्लॉक। किसी भी थीम और डिज़ाइन की क्लॉक बहुत ही कम बजट में आप लोग किस तरह रेडी कर सकते हैं। क्लॉक बनाने के लिए मैंने कार्डबोर्ड लिया है और कुछ नैपकिन्स लिए हैं, साथ साथ नंबर के स्टिकर, और आप किसी भी पुरानी क्लॉक की मशीन यूज़ कर सकते हैं और आसानी से अपनी पुरानी क्लॉक को न्यू लुक दे सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में मैं कार्डबोर्ड में Gesso का कोट कर रही हूँ। Gesso की होममेड रेसिपी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक अटैच कर दूँगी, आप लोग देख सकते हैं। बहुत ही इजी स्टेप है, अदरवाइज़ आप रेडीमेड Gesso भी यूज़ कर सकते हैं। Gesso का कोट करने के बाद और इसको अच्छी तरीके से ड्राई करने के बाद सेकंड स्टेप में मैं नैपकिन यूज़ करूँगी और उसकी एक्स्ट्रा टू लेयर्स अलग कर लूँगी। सिर्फ डिज़ाइन वाली फर्स्ट लेयर मैं यूज़ करूँगी। कार्डबोर्ड में मैंने मिडल में होल कर लिया था। आप लोग कोई सा भी पुराना बोर्ड या कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैं नैपकिन का वो पार्ट यूज़ कर रही हूँ जो मुझे चाहिए। मैं एज it is clock में पेस्ट नहीं कर रही हूँ। मैं कॉर्नर वाला पार्ट में थोड़ा सा ब्रश में पानी लगा के नैपकिन को वेट कर लिया ताकि वो ईज़िली टेयर हो सके। मैं सीज़र से कट नहीं कर रही हूँ कि मुझे कॉर्नर बहुत शार्प नहीं चाहिए। जो पार्ट मुझे क्लॉक में यूज़ करना है सिर्फ वही पार्ट मैं ले रही हूँ। नेक्स्ट मैं Mod Podge ग्लू यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा पार्ट में ग्लू लगाती जाऊँगी और नैपकिन को पेस्ट करती रहूँगी। इस तरह ज़्यादा आसानी से पेस्ट हो जाता है। Mod Podge ग्लू की होममेड रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूँगी। इसको बनाना बहुत ही इजी है। ये भी वाइट ग्लू ही होती है लेकिन थोड़ी सी रनी होती है। थोड़े थोड़े पार्ट में मैं ग्लू लगाती जा रही हूँ और नैपकिन को पेस्ट करती जा रही हूँ। अगर आप लोग को लग रहा है कि बीच में थोड़े से मार्क्स आ रहे हैं या रिंकल्स आ रहे हैं तो प्लास्टिक बैग ऊपर रख के उसको रिमूव किया जा सकता है।
नेक्स्ट मैं कार्डबोर्ड के ऊपर वाले पार्ट में उसी नैपकिन्स में से दूसरा पोर्शन कट कर रही हूँ। जो पार्ट मुझे पसंद होगा और जो पार्ट मैं क्लॉक में लगाना चाह रही हूँ वो पार्ट मैं अलग कर लूँगी और उसी तरह वेट ब्रश से मैं कॉर्नर कट कर लूँगी। और Mod Podge ग्लू की हेल्प से पेस्ट कर लूँगी। और ब्रश को मैं अंदर से बाहर की तरफ लेके जाऊंगी ताकि रिंकल्स ना आए और अच्छी तरह हर कॉर्नर पे Mod Podge ग्लू से पेस्ट कर लूँगी नैपकिन को। डिफरेंट डिज़ाइन की नैपकिन अवेलेबल हैं, आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप decoupage paper से भी कर सकते हैं। जो क्लॉक के पार्ट रह गए हैं मैं उनको भी नैपकिन से अच्छी तरीके से कवर कर लूँगी। लास्ट पार्ट में मैं कॉर्नर वाले पार्ट में फ्लावर्स वाला पोर्शन लगा रही हूँ। डिज़ाइन आप अपनी मर्ज़ी से क्रिएट कर सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है आप डिफरेंट डिज़ाइन के नैपकिन यूज़ करें और उनको भी कंबाइन करके लगा लें। बहुत ही इजी है इनको पेस्ट करना। अपनी मर्ज़ी से आप डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं, कलर्स चूज़ कर सकते हैं और अपनी पुरानी क्लॉक को बिल्कुल न्यू लुक दे सकते हैं। नैपकिन के जो एक्स्ट्रा पार्ट बाहर की तरफ हैं उनको मैं अभी टच नहीं कर रही हूँ। क्लॉक मैंने पूरी कवर कर ली है। अच्छी तरीके से मैं इस पर Mod Podge ग्लू का कोट करके इसको ड्राई होने के लिए रख दूँगी। अच्छी तरीके से ड्राई होने के बाद मैं सैंड पेपर यूज़ कर रही हूँ जिससे मैं कॉर्नर क्लीन कर लूँगी और सारा एक्स्ट्रा पेपर रिमूव कर लूँगी। सैंड पेपर अंदर से बाहर की तरफ रब करना है।
इससे बहुत ही नीट लुक आ जाएगा और सारा एक्स्ट्रा नैपकिन रिमूव हो जाएगी। नेक्स्ट मैं फ्लावर हाईलाइट करने के लिए गोल्डन कलर यूज़ कर रही हूँ। और हर फ्लावर के मिडल में गोल्डन कलर कर रही हूँ। आप लोग चाहें तो पिंक कलर यूज़ कर सकते हैं और फ्लावर को और भी इन्हेंस कर सकते हैं। और जहाँ जहाँ मुझे फ्लावर इनकम्प्लीट लग रहा है उसको भी मैंने कंप्लीट कर लिया है और हाईलाइट भी कर दिया है मिडल पार्ट। लास्ट में मैंने मैट वार्निश का कोट कर दिया है क्लॉक की प्रोटेक्शन के लिए। आप लोग Mod Podge ग्लू का भी कोट कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छी प्रोटेक्शन हो जाती है। मैंने मैट वार्निश यूज़ की है ताकि इसमें कोई भी शाइन ना आए। लास्ट स्टेप में मैं नंबर अटैच कर लूँगी, जिसके लिए मैं मेजरमेंट कर रही हूँ। मेजरमेंट करने के बाद मैं नंबर स्टिकर स्टिक कर लूँगी। और नंबर स्टिक करने के बाद लास्ट स्टेप में मैं मशीन एडजस्ट कर लूँगी। मशीन भी इजीली मार्केट में अवेलेबल हैं, अदरवाइज़ आप अपनी पुरानी क्लॉक की भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इजी है decoupage से डिफरेंट डिज़ाइन की क्लॉक रेडी करना। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Decoupage नैपकिन की टेक्निक को फॉलो करते हुए आप बहुत ही डिफरेंट आइडियाज़ से चीज़ें बना सकते हैं। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी आइडियाज़ ले सकते हैं। क्लॉक का फाइनल लुक कुछ इस तरह है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.